अगर आप भी शनी देव महराज को खुश करना चाहते हैं तो इन नौ उपाई में से यदि आप एक भी कर लेंगे तो वो आपको देंगे मन चाहा वर्दान तो आएए जानते हैं शनीवार के दिन आपको क्या-क्या उपाई करने चाहिए पर इसको जानने से पहले आप मारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो जेली देख सकें आज शनीवार है यानि कि शनीदेव को उचने का दिन बाना जाता है कि इनसान के हर अच्छे बुरे कारे का फर शनीदेव ही देते हैं आप सभी में सुना होगा कि शनीदेव अगर किसी पर गुसा हो जाएं तो व्यक्ति को कई परकार से परिशानिया हो सकती है इसलिए लोक शनीदेव से काफी डरते हैं और उन्हें खुश करने के तरह तरह के उपाये खोचते हैं लेकिन वही अगर शनीदेव किसी पर दिल से खुश होते हैं तो उस इंसान को हर शेत्र में सफलता मिलती है व्यक्ति की कुंडली में साड़े साती और ढया होने पर ये उसकी सफलता में बादत बनती है तो इसलिए आज हम आपको कुछ उपाये बताने जा रहे हैं जिने करने से शनीदेव खोश होते हैं और मन चाहाँ फल देते हैं ये उपाये शनीवार को ही किये जाने चाहिए नमबर वन हर शनीवार को काले तिल के साथ आटा और शक्कर मिला ले और उसे चीटियों को खाने के लिए छोड़ दे 2. अगर किसी इंसान को शनी देव की कृपा नहीं मिल रही है, तो काले घोडे की नाल या नाव की कील से अंगूठी बना कर अपनी मध्यमा उंगले में शनीवार के दिन सूर्य अस्त के समय धारण करें 3. आप चाहे तो शनी देव से मुक्टी पाने के लिए उंके नाम का 108 बार जब करें नाम इस प्रकार है, खोड़, पिंगल, बब्रु, कृष्ण, रुदरानतक, यम, सौरी, शनेश्चर, मन, पिपलक्षे 4. आज के दिन दान जरूर करें, आज काले तिल, काला कपड़ा, कंबल, लोहे के बरतन, उड़त की दाल का दान करें इससे शनी देव खुश होंगे और आपको मन चाहा फल भी देंगे 5. बंदर 6. आज के दिन शनी देव की पूजा करें, और उन्हें नीले रंग के फूल अर्पित करें इसके साथ ही शनी मंत्र, ओम, शम, शनिश्ट्राइ, नमहाक का रूदराक्ष की माला से 108 बार जब करें ऐसा हर शनिवार करें, जिससे आपके सिर से शनी देव का साया हट जाए 7. सुबा सनाग करके एक कटोरी में सरसो का तेल लेकर उसमें अपना चैरा देखें फिर यही तेल किसी गरीब को दान में दे दे, इससे भगवान शनी खुश होंगी और आपका भाग्या बदल जाएगा और बादाएं भी दूर होंगी 8. आप चाहे तो अपनी सोविदा अनुसार सुबा नहा कर पीपल के पेड को जल चड़ाएं इसके बाद उसी पीपल के पेड की साथ बार परिक्रिमा करें मंदिर में लगे पीपल के पेड के पास दिया जलाएं 9. तांबे की लोटे में जल लेकर उसमें काले तिल डालें फिर यही जल शिवलिंग पर चड़ाएं ऐसा करने से व्यक्ति को सभी रोगों से मुक्ति मिलेगी और भूले नात की क्रिपा से आर्थिक तंगी दूर होगी तो दोस्तो आज की वीडियों में इतना ही ऐसी जीवन से जुड़ी और समस्याओं का समधान जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए नमस्ता